नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HP GK के 40 के लगभग क्वेश्चन और सभी क्वेश्चन हम मॉक टेस्ट के रूप में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो से आप अपनी स्टडी को भी एनालाइज कर सकते हैं, किस प्रकार की आपकी स्टडी चली हुई है और 40 में से कितने क्वेश्चंस का आपने सही आंसर दिया। तो चलिए जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं HP GK का मॉक टेस्ट। तो क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, नारसिंह टिब्बा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? नारसिंह टिब्बा ऑप्शन है बिलासपुर, कुल्लू, चंबा और सिरमौर। बताइए सही आंसर, नारसिंह टिब्बा हिमाचल के कौन से जिले में है? तो option number C Chamba district हमारा यहाँ राइट आंसर होगा, नारसिंह टिब्बा चंबा जिले में। क्वेश्चन नंबर टू है, धार बैरकोट हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? धार बैरकोट ये हिमाचल के कौन से जिले में है? बिलासपुर, सोलन, कुल्लू या फिर मंडी? क्या सही आंसर होगा इसका बताइए जल्दी जल्दी से जल्दी। तो धार बैरकोट जो है ये मंडी जिले में है, D option correct answer. Next question, निम्नलिखित जोड़ों में से बेमेल जोड़ा ढूंढना है। यहाँ पर पेयर दिए गए हैं, जो गलत है वो ढूंढना है। पहला है त्यून धार चंबा, बी जखधार हमीरपुर, सी ऑप्शन हरिपुर धार सिरमौर में और डी सांझी धार शिमला में। तो बताइए कौन सा इसमें गलत जोड़ा दिया गया है? तो इसमें जो गलत बेमेल जोड़ा जो है वो है Tyun Dhar Chamba. Option number A right answer होगा, क्योंकि त्यून धार जो है चंबा में स्थित नहीं है, ये बिलासपुर में है। तो कोटधार, त्यून धार, नैना धार ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित हैं। बाकी जाखधार हमीरपुर में है, हरिपुर धार सिरमौर में सही है, सांझी धार शिमला में ये भी सही है। फोर क्वेश्चन, चोलंग चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? चोलंग चोटी बताइए सही आंसर, सिरमौर, कुल्लू, शिमला या फिर कांगड़ा। चोलंग चोटी, चोलंग चोटी जो है कांगड़ा में स्थित है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेवा कुंदीनू चोटी किस जिले में स्थित है? मेवा कुंदीनू चोटी ये कौन से जिले में है? चंबा, कुल्लू, किन्नौर या फिर बिलासपुर। मेवा कुंदीनू तो ये चोटी है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, B option correct answer. Next question, Dibi Bokri pyramid किस जिले में स्थित है? डिबी बोकरी पिरामिड चंबा, कुल्लू, सिरमौर या फिर लाहौल स्पीति। ऑप्शन दिए गए हैं। डिबी बोकरी पिरामिड कौन से जिले में स्थित है? तो ये कुल्लू जिले में स्थित है डिबी बोकरी भी, बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर। सेवन में है बड़ा कंडा चोटी कौन से जिले में स्थित है? बड़ा कंडा चोटी ऑप्शन शिमला, कांगड़ा, चंबा या फिर मंडी। बताइए जल्दी से जल्दी, बड़ा कंडा चोटी कौन से जिले में है? तो ये चोटी जो है चंबा जिले में, C option correct answer. Gauri Devi का टिब्बा चोटी कहाँ पर स्थित है? गौरी देवी का टिब्बा जो है, ऑप्शन देखिए चंबा, कांगड़ा, कुल्लू या फिर किन्नौर। गौरी देवी का टिब्बा ये स्थित है चंबा डिस्ट्रिक्ट में, यहाँ पर ए ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा, गौरी देवी का टिब्बा चंबा में। ऊना और हमीरपुर जिले की पहाड़ियों को किस नाम से जाना जाता है? ऊना और हमीरपुर जिले की जो पहाड़ियां हैं, ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, मुड़ियों पहाड़ियाँ, शिवालिक पहाड़ियाँ, अंदरूनी हिमालय या अरावली पहाड़ियाँ। तो ऊना और हमीरपुर जिले की जो पहाड़ियाँ हैं उन्हें जाना जाता है शिवालिक पहाड़ियों के नाम से। बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा, शिवालिक पहाड़ियाँ। इसी से रिलेटेड क्वेश्चन जो था वो एलाइड के एग्जाम में भी पूछा गया था कि कौन सा जिला पूरी तरह से शिवालिक पहाड़ियों में आता है, तो वो ऊना जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंडी जिले में धौलाधार पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन देहाई, नागरू, चौहार या सोनार। कौन सी चोटी मंडी जिले की धौलाधार पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है? तो वो है नागरू चोटी। B option correct answer. Gyas पर्वत शिखर किस जगह स्थित है? ग्यास पर्वत, ऑप्शन पांगी घाटी, किन्नौर घाटी, स्पीति घाटी या फिर कुल्लू घाटी। बताइए ग्यास पर्वत, तो ग्यास पर्वत जो है ये पांगी घाटी में है। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बृहद शिगाई और नोहतांग पर्वत किस घाटी के प्रमुख आकर्षण हैं? ऑप्शन लाहौल, कुल्लू, पांगी या फिर किन्नौर। बताइए सही आंसर, बृहद शिगाई और नोहतांग पर्वत ये प्रमुख आकर्षण है लाहौल के। A option correct answer. Churdhar चोटी की ऊंचाई कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चूड़धार चोटी की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन आपके सामने दस हज़ार पाँच सौ छप्पन फीट, नौ हज़ार छः सौ छत्तीस फीट, दस हज़ार नौ सौ छः फीट या फिर ग्यारह हज़ार नौ सौ छियासठ फीट। बताइए चूड़धार चोटी की ऊंचाई कितनी है? ग्यारह हज़ार नौ सौ छियासठ feet. D option correct answer. Bakrota hills रमणीय स्थल कहाँ प्रसिद्ध है? बकरोटा हिल्स ये कहाँ प्रसिद्ध है? धर्मशाला, डलहौजी, जोगिंद्रनगर या फिर चंबा में। बताइए बकरोटा हिल्स कहाँ पर है? ये डलहौजी में स्थित है। B option correct answer. Next question, निम्न में से कौन सा जिला पूर्णतः शिवालिक श्रेणी में स्थित है? यही क्वेश्चन देखिए, अभी मैं पिछले क्वेश्चन में भी डिस्कस किया था। ये क्वेश्चन पूरा अभी जो एलाइड का एग्जाम हुआ उसमें पूछा गया था। कौन सा जिला पूर्णतः शिवालिक श्रेणी में स्थित है? कांगड़ा, सोलन, सिरमौर, ऊना। तो वो जिला ऊना है। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, प्राचीन काल में शिवालिक हिल्स कहलाती थी। तो शिवालिक हिल्स जो थी प्राचीन काल में क्या कहलाती थी? हिमालय पर्वत, मैनाक पर्वत, जम्बू पर्वत या विंध्याचल पर्वत। क्या कहलाती थी ये शिवालिक हिल्स? प्राचीन काल में कहलाती थी मैनाक पर्वत। बी ऑप्शन सिक्सटीन का करेक्ट आंसर। नेक्स्ट पूछा गया है, जास्कर पर्वत श्रेणी हिमाचल प्रदेश को डैश से अलग करती है। तो जास्कर पर्वत श्रेणी जो है हिमाचल को किससे अलग करती है? तिब्बत, चीन, पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान। ये हिमाचल को तिब्बत से अलग करती है। ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। चूड़ चांदनी का चूड़धार पर्वतमाला किस जिले में स्थित है? चूड़ चांदनी की जो चूड़धार पर्वतमाला कौन से जिले में स्थित है? कांगड़ा, सिरमौर, सोलन या फिर शिमला। ये स्थित है सिरमौर जिले में। B option correct answer eighteen का।
Next question, Himachal Pradesh की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? लियो पुरजियाल, शिला, मुलकिला या ग्योफेंग? तो हिमाचल की सबसे ऊंची चोटी जो है ये शिला चोटी है। बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। इसकी ऊंचाई कितनी है? आप इसका आंसर प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। शिला चोटी की ऊंचाई कितनी है? नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? ऑप्शन लियो परजियाल, शिला, मुलकिला या गेफेंग। तो बताइए राइट आंसर। हिमाचल की सबसे ऊंची चोटी जो है वो शिला चोटी है। बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। कौन से जिले में स्थित है? इसका आंसर आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में शेयर करें। कौन से जिले में स्थित है शिला चोटी? अब यहाँ पर ऊंचाई पूछी है, शिला चोटी की ऊंचाई कितनी है? सात हज़ार मीटर, सात हज़ार छब्बीस, सात हज़ार चालीस या फिर सात हज़ार अस्सी। तो शिला चोटी की जो ऊंचाई है वो है सात हज़ार छब्बीस metre. B option correct answer. Next question, Hamirpur एवं ऊना जिले किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? बाहरी हिमालय, आंतरिक हिमालय, बृहत हिमालय या इनमें से कोई भी नहीं। हमीरपुर एवं ऊना जिले किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? यह है बाहरी हिमालय में। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। बाह्य हिमालय कहलाता है, क्या कहलाता है बाह्य हिमालय? निचला हिमालय, शिवालिक, मानक या उपरोक्त सभी। तो बाह्य हिमालय उपरोक्त सभी, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। निचला हिमालय भी, शिवालिक भी और मानक भी सभी इसमें आते हैं। लाहौल की सबसे प्रसिद्ध चोटी कौन सी है? गेफांगला, बूसंगला, लियोपार्जिल या गंधमादन। तो सबसे प्रसिद्ध चोटी लाहौल की है Gephangla, A option correct answer. कौन सी पर्वत श्रृंखला सिरमौर को शिमला से अलग करती है? चूड़ चांदनी, चांसल, हाटू या शाली। बताइए सिरमौर को शिमला से अलग करने वाली चोटी कौन सी है? वह है चूड़ चांदनी, ए ऑप्शन। हिमाचल प्रदेश में समुद्र तल से ऊपर ऊंचाई का प्रास क्या है? समुद्र तल से ऊपर ऊंचाई का प्रास हिमाचल प्रदेश में क्या है? आप क्या ऑप्शन दिए गए हैं तो बताइए राइट आंसर क्या होगा इसमें। तो इसका प्रास जो है वो है 350 से 7000 metre, B option correct answer होगा। हिमाचल की भू आकृति के संदर्भ में शिवालिक श्रृंखला उप हिमालय पर्वतमाला के अंतर्गत है। शिवालिक से क्या अभिप्राय है? तो शिवालिक से अभिप्राय क्या है? शिव का आवास, शिव के केशगुच्छ, शिव का राज्य या शिव द्वारा पवित्रीकृत पहाड़ियाँ। राइट आंसर क्या होगा? शिवालिक से अभिप्राय है शिव के केशगुच्छ, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। किस ऊंचाई पर हिमालय में पेड़ एवं झाड़ियां नजर नहीं आते और पर्वतों का स्वरूप बीहड़, झांझा, आवृत और तुषार आच्छादित हो जाता है? कौन सी ऊंचाई पर? ऑप्शन देखिए, बयालीस सौ मीटर, पैंतालीस सौ मीटर से ऊपर, पैंतीस सौ मीटर से ऊपर या अठतीस सौ मीटर से ऊपर। किस ऊंचाई से? पैंतालीस सौ मीटर से ऊपर जो है, ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी पर्वत श्रृंखला किन्नौर और स्पीति को तिब्बत से अलग करती है? जास्कर श्रृंखला, पीर पंजाल श्रृंखला, धौलाधार श्रृंखला या शिवालिक श्रृंखला? बताइए किन्नौर और स्पीति को तिब्बत से अलग करने वाली श्रृंखला कौन सी है? वह जास्कर श्रृंखला, A option correct answer. Shivalik श्रेणी किस जिले को स्पर्श नहीं करती है? इनमें से शिवालिक श्रेणी बिलासपुर, कांगड़ा, शिमला या हमीरपुर, कौन से जिले को स्पर्श नहीं करती है? बताइए राइट आंसर। तो शिमला जिले को स्पर्श नहीं करती है, सी ऑप्शन 29 का राइट आंसर होगा। कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से अलग करती है? हिमाचल को तिब्बत से अलग करने वाली पर्वत श्रृंखला कौन सी है? धौलाधार, पीर पंजाल, हिंदुकुश या जास्कर? तो जास्कर जो है वो हिमाचल को तिब्बत से अलग करती है, डी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर होगा। धौलाधार श्रेणी, धौलाधार श्रेणी है कांगड़ा में, चंबा में, कुल्लू में, उपयुक्त सभी में। तो कहाँ पर है धौलाधार श्रेणी? धौलाधार श्रेणी सभी में, सभी ये धौलाधार श्रेणी में ही आते हैं, कांगड़ा, चंबा और Kullu, D option correct answer. Kinnar Kailash नामक पर्वतीय शिखर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किन्नर कैलाश कहाँ पर है? कांगड़ा है, किन्नौर, लाहौल या फिर चंबा? किन्नर कैलाश किन्नौर में स्थित है, B option correct answer. Shivalik क्षेत्र में निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला स्थित है? शिवालिक क्षेत्र में इन जिलों में से कौन सा जिला स्थित है? किन्नौर, चंबा, लाहौल या फिर ऊना? तो ऊना जिला जो है शिवालिक क्षेत्र में आता है पूरी तरह से, डी ऑप्शन। महासू चोटी किस जिले में स्थित है? महासू चोटी ऑप्शन सोलन, शिमला, सिरमौर या फिर हमीरपुर। बताइए महासू चोटी ये शिमला में स्थित है, बी ऑप्शन। आगे है, निम्न में से कौन सी पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के बाहर स्थित है? जो हिमाचल से बाहर स्थित है पर्वत श्रृंखला, जोस्कर, पीर पंजाल, धौलाधार या हिंदकुश? हिंदकुश हिमाचल से बाहर है, डी ऑप्शन। हिमाचल प्रदेश किन पहाड़ों में स्थित है? पश्चिमी हिमालय, उत्तरी हिमालय, दक्षिणी हिमालय या मध्य हिमालय? बताइए इस राइट आंसर क्या होगा। किन पहाड़ों में स्थित है हिमाचल? ये पश्चिमी हिमालय में स्थित है, A option correct answer. Next, प्राचीन मैनाक पर्वत को अब क्या कहा जाता है? प्राचीन मैनाक पर्वत को अब क्या कहा जाता है? मैनाक पर्वत को कहा जाता है Shivalik, C option right answer. और धौलाधार को पहले क्या कहा जाता था? मौलाक पर्वत कहा जाता था। शिला चोटी किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? शिला चोटी पीर पंजाल, धौलाधार, जास्कर या शिवालिक? बताइए राइट आंसर। तो शिला चोटी जो है जास्कर पर्वत श्रृंखला में है, सी ऑप्शन। जास्कर पर्वतमाला कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन दिए गए हैं चूड़धार पर्वत श्रृंखला, आंतरिक मध्य हिमालय, बृहद हिमालय, शिवालिक पर्वत श्रृंखला। जास्कर पर्वतमाला कहाँ पर स्थित है? ये बृहद हिमालय में स्थित है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, ऊंची एवं अंतुंग पर्वत चोटियां शिला एवं रिवो पुरजिल किस पर्वत श्रृंखला का भाग हैं? शिला और रियो पुरजिल जो है किस पर्वत श्रृंखला का भाग है? पीर पंजाल का, जास्कर का, धौलाधार या रोहतांग? तो ये जास्कर पर्वत श्रृंखला का भाग है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा।
तो इसी के साथ हमारा आज का 40 क्वेश्चन का मॉक टेस्ट बस यहीं तक। अपना स्कोर जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें, 40 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching patiently.